हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने legal चैनल Soch Par Prahaar में। दोस्तों, मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉल रिकॉर्डिंग्स पर, यानी फ़ोन Call Recording आपने देखा होगा ना, इवन आपने हमारे मैसेज में भी देखा होगा, एक पॉइंट आता है उसमें कि बिना अनुमति के आप फ़ोन रिकॉर्डिंग नहीं करेंगे, ये प्राइवेसी राइट का उल्लंघन है। तो आज का जो वीडियो है ये इसी बात पर है, यानी कि Call Recording प्रेजेंट करने का जो तरीका है कोर्ट के अंदर, उस पर कोर्ट किस प्रकार से विचार करती है, और एक लेटेस्ट Judgement पति पत्नी के मामले में, maintenance case के मामले में आपको बताने वाला हूं, जो अभी हाल ही में रिसेंट आया और आपको जानना बहुत जरूरी है। क्योंकि आज के समय में क्या है, देखिए हस्बैंड हो, वाइफ हो या कोई और भी हो, Call Recording होना आम बात है। बहुत सारे लोग ऑटो कॉल रिकॉर्ड लगा के रखते हैं, हालांकि अब वहां पे भी मैसेज आने लगा है कि पहले से पता चल जाता है कोई कोई आपकी रिकॉर्डिंग कर रहा है, बट फिर भी बावजूद इसके रिकॉर्डिंग्स आपके पास होती हैं। और देखो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो केवल रिकॉर्डिंग से ही साबित हो सकती हैं, तो ऐसे में रिकॉर्डिंग को नेग्लेक्ट नहीं किया जा सकता। दैट्स वाई रिकॉर्डिंग वगैरह को प्रोड्यूस करने के लिए कोर्ट में एक प्रॉपर प्रोसीजर भी दिया गया, उस प्रोसीजर में आप रिकॉर्डिंग वगैरह को कोर्ट में दाखिल कर सकते हैं। अब दोस्तों बहुत सारी चीज़ें आप केवल रिकॉर्डिंग से साबित कर सकते हैं। अब इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, अंत तक देखिएगा, ताकि आपको पता चले कि आपका भी maintenance case चल रहा है और आपके दूसरे पार्टनर की आपके पास रिकॉर्डिंग है, तो आप कैसे उसका लाभ उठा सकते हैं और कोर्ट किस प्रकार से उसको कंसिडर करेगा। ध्यान से देखिएगा, पूरा Judgement, पूरा केस आपको बताऊंगा। और अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक कर दो, अदरवाइज आपके कम सब्सक्रिप्शन देख के हमारा मोटिवेशन होता है डाउन, और जब हमारा ही मोटिवेशन डाउन हो जाएगा तो हम आपको मोटिवेट कैसे करेंगे, तो इसका ध्यान भी आप लोगों को रखना है। इस मामले में दोस्तों 10 साल पहले विवाह हुआ था। विवाह के कुछ समय के बाद पति पत्नी के बीच में कुछ मतभेद हो गए। 2019 में पत्नी ने 125 crpc के अंतर्गत maintenance का केस दाखिल कर दिया। अब maintenance के केस में आप लोगों को पता है कि यदि पत्नी स्वयं की मर्जी से घर छोड़ करके गई है तो उसको कोई maintenance नहीं लगेगा, लेकिन साबित करना बहुत मुश्किल होता है। सेकेंडली, यदि पत्नी Adultery में रह रही है तो भी उसको maintenance नहीं लगेगा, यह भी साबित करना बहुत मुश्किल होता है, ये चीज़ आपको पता है। लेकिन दोस्तों कई बार इन चीज़ों के प्रूफ आपके पास होते हैं। यहाँ पर पति का कहना था कि जो पत्नी है वो उसका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है, वो किसी और के साथ अवैध संबंध में है और उसके पास इसके सबूत है। तो जब कोर्ट ने एविडेंस मांगे तो पति ने कहा कि उसकी रिकॉर्डिंग्स उसके पास है और उनको कोर्ट में सबमिट करना चाहता है और इसके लिए परमिशन मांगी। तो कोर्ट ने क्या किया, अक्टूबर 2021 में इस बात के लिए परमिशन दे दी, उसके एप्लीकेशन को अलाउ कर दिया कि ठीक है, आप जो भी रिकॉर्डिंग, जो भी सबूत आपके पास है आप कोर्ट में दीजिए। अब जो पत्नी है वो उसने इस आदेश को चुनौती दे दी ऑनरेबल हाई कोर्ट में। अब हाई कोर्ट ने पूरे मामले के तथ्य और परिस्थितियों को देखा और जो पत्नी की तरफ से वकील साहब थे उन्होंने कोर्ट को बोला कि इस तरह से बिना अनुमति के किसी की फोन कॉल रिकॉर्ड करना निजता के अधिकार का उल्लंघन है, प्राइवेसी राइट का वायलेशन है और आर्टिकल 21 of the constitution of India के अंतर्गत भी आप किसी को बिना बताए उसकी फोन कॉल रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं। यह पूरी तरह से निजता के अधिकार का उल्लंघन है। अब जो हाई कोर्ट थी, हाई कोर्ट वकील साहब की दलील से हो गई सहमत और हाई कोर्ट ने कहा कि हाँ भाई बात तो सही है।
अगर आप बिना किसी अनुमति के फोन कॉल को रिकॉर्ड कर लेते हैं तो ये उसके निजता के अधिकार का उल्लंघन है, और जो फैमिली कोर्ट ने आदेश दिया था उसको कर दिया खारिज। यानी बात यह आ गई कि पति अब उस रिकॉर्डिंग को दे ही नहीं सकता। अब यह मेरा आपसे कुछ कहना है, समझना बहुत सारे लोग, वरना आपके साथ भी यही कंडीशन आ सकती है। इसका सॉल्यूशन भी आपको यहीं पे बता रहा हूं। देखिए होता क्या है कि ज्यादा दिमाग अप्लाई नहीं करना चाहिए, वो भी कई बार मुश्किल क्रिएट कर देता है। अब एक तरफ है निजता के अधिकार का उल्लंघन, दूसरी तरफ है कि एक लेडी अपने हस्बैंड को धोखा दे रही है, उसके साथ गलत कर रही है अवैध संबंधों में, जिसकी वजह से अगर उसके घर परिवार में बच्चे भी हैं तो उन पर भी बुरा प्रभाव पड़ रहा है। तो किस चीज को प्रायोरिटी मिलनी चाहिए? यानी फिर तो ये जो कानून है कि Adultery में अगर पत्नी है तो उसको maintenance नहीं मिलेगा, ऐसा आप साबित ही नहीं कर सकते, आपके पास सारे के सारे एविडेंसेस हैं। तो दोस्तों यहां पे आप कुछ गलती कर रहे हैं, इसका समाधान बताता हूं। एक मामला था, उस मामले के अंदर क्या हुआ, हम लड़के की तरफ से थे, लड़के ने मेरे को कुछ फोटोग्राफ प्रोड्यूस करे, उन फोटोग्राफ्स में लड़की आपत्तिजनक स्थिति में किसी और लड़के के साथ में थी। ओके, अब हमने जब बात करी तो लड़की की तरफ से एक वकील साहिबा आई और वो वकील साहिबा आके मुझे कहती है कि साहब क्या कर रहे हो, उनका कॉम्प्रोमाइज करा दो, इसको छह लाख रुपए दिला दो लड़की को और मामला निपट जाएगा। आप maintenance के केस में जाएंगे, maintenance तो इसका लगना ही है, Adultery को कोर्ट मानता नहीं है। मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं, चलते हैं। बात वही हुई कि हमने अपनी तरफ से डाला डाइवोर्स का केस, लड़की ने डाला maintenance का, लेकिन हमने जब डाइवोर्स की पिटीशन डाली तो हमने कोई अनुमति नहीं मांगी, हमने सारी की सारी फोटो वहां एनेक्सचर कर दी, जिसे कोर्ट एक बार में ही देख के भक्क, ये क्या है भाई, और उसको एग्जिबिट करा दिया फाइल पे। दूसरी चीज, अगर हमें कोई Call Recording देनी है, हम कोई अनुमति नहीं मांग रहे हैं, हम सिंपल क्या कर रहे हैं भाई, हमारे एविडेंस पे फाइल है, हमारा राइट है, हम उसमें एविडेंस फाइल कर सकते हैं, अब हम किस चीज की अनुमति मांग रहे हैं। हमने सिंपल उस रिकॉर्डिंग की ट्रांसक्रिप्ट बनाई और फाइल कर दिया। अगर कोर्ट को लगता है हमने प्राइवेसी राइट का उल्लंघन कीजिए तो हम पे कार्रवाई कीजिए, और अगर यह साबित होता है तो ठीक है, प्राइवेसी राइट की कार्रवाई हम पे होगी और उसके Adultery साबित हो रही है, हमारा maintenance बंद होगा। तो ये यहां पे गड़बड़ हुई। क्या गड़बड़ हुई कि आप एक एप्लीकेशन दे रहे हैं कि मुझे अलाउ किया जाए कि मैं रिकॉर्डिंग प्रोड्यूस करूं। वाई, क्या जरूरत थी? कोई जरूरत नहीं थी। आपके एविडेंस पे फाइल है, आपके पास जो भी एविडेंस है आप सारे प्रोड्यूस करो। आपको सिर्फ इतना करना था कि एक सर्टिफिकेट 65 बी का 65 सी का उसके साथ में जाता, आप उसको सीधा सबमिट करते, एग्जिबिट कराते, रिकॉर्ड पे आ जाता। उसके बाद मचाते रहो जितनी धूम मचानी है कि प्राइवेसी राइट का उल्लंघन है। लेकिन दोस्तों जब वो रिकॉर्डिंग ऑन रिकॉर्ड आ जाती तो उस केस में एटलीस्ट इतना तो साबित हो जाता है कि उसके अवैध संबंध किसी के साथ में है, आप maintenance से तो बच जाते। तो दोस्तों ये कहीं ना कहीं हमारा ओवर स्मार्टनेस जो होती है वो भी हमको मार डालती है। तो ऐसा नहीं करना। मैंने पहले भी बहुत बार बताया, मुकदमे सरल होते हैं, कॉम्प्लिकेटेड आप करते हो। और उस मामले में जहां पे हमने वो लगाया था ना, जो मैंने आपको बताया, जिस मामले में हमने सारे फोटोग्राफ उस तरह के अटैच कर दिए थे, दो महीने के अंदर अंदर अपने आप maintenance का केस वापस ले लिया। सोचिए, क्योंकि हमने वर्बली कह भी दिया था अभी जो लगाया है ये टेन परसेंट है, इसके अलावा इतना कुछ हमारे पास है कि कोर्ट के अंदर खड़ा होना मुश्किल हो जाएगा। तो it depends on your strategy कि आप कैसे केस को लड़ रहे हैं। बी बोल्ड, बहुत ज्यादा छोटी-छोटी चीजों से डरने का नहीं, थोड़ा रिस्क लेने को तैयार रहना है। रिस्क नहीं लोगे तो लाभ भी नहीं मिलेगा। लाभ लेना है, थोड़ा सा रिस्क बियर करने की हिम्मत आपके अंदर होनी चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको पूरी बात समझ में आई होगी। मामले का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.